Hello guys, welcome to my YouTube channel let's join pharmacy. तो यूनिट थ्री का डिस्कशन चल रहा था हमारा Pharmacology 2 का, जो कि फिफ्थ सेमेस्टर B Pharmacy का है, जिसमें हमने अब तक जो है ना histamine, five H T and their antagonist के बारे में डिस्कस किया है। आज इस वीडियो में हम जो है ना Prostaglandin और Thromboxanes, leukotrienes, Angiotensin, Bradykinin और Substance P, इन छः टॉपिक्स, सब टॉपिक्स के ऊपर आज डिस्कस किया जाएगा। ठीक है, notes डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको, आप बिल्कुल जो है ना notes डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए देखते हैं, समझते हैं इन्हें। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा है Prostaglandin. Guys, Prostaglandin form a group of structurally related lipid compound and perform many functions in humans. The term prostaglandin is derived from the prostate gland. देखिए, ये Prostaglandin जो है ना, ये एक लिपिड कंपाउंड है जो बहुत सारे फंक्शंस करता है ह्यूमन बॉडी के अंदर, और इसको डिराइव किया गया है प्रोस्टेट ग्लैंड से। ये आपको दिख रहा है, ये हमारा है प्रोस्टेट ग्लैंड, यहीं से इसका डिराइवेशन होता है, मतलब सिंथेसाइज होता है। They derived from fatty acids by enzymatic reactions. और ये जो है ना वेरी, मतलब ये कॉन्ट्रैक्शन को रेगुलेट करते हैं, relaxation of the smooth muscles को भी ये Prostaglandin रेगुलेट करते हैं। They are not hormones but locally acting messenger molecules. They exert their effect on GIT, uterus, platelets, vascular epithelium and mast cell. हालांकि ये करते क्या है गाइज, ये एक हार्मोन्स तो नहीं है, मगर ये मैसेंजर मॉलिक्यूल्स है जो लोकली एक्ट करते हैं, जीआईटी के ऊपर, यूट्रस के ऊपर एक्ट करते हैं, प्लेटलेट्स में एक्ट करते हैं, वैस्कुलर एपिथेलियम पर एक्ट करते हैं और मास्ट सेल में भी इनका एक्शन रहता है। ओके, अगर हम इनके सब टाइप्स की बात करें तो P G one, P G two, P G three ये मेजर सब टाइप्स है। पी जी वन सीरीज़ ये जो है ना, ये हमारी इंपॉर्टेंट है, जो कि यही है P G one series derivatives of arachidonic acid. ये अराचिडोनिक एसिड बहुत ही इंपॉर्टेंट है इन्फ्लेमेशन को कॉज करने के लिए। देखिए, अगर आपको मतलब आप गिर गए, समझो आपको चोट लग गई, अभी वो चोट चंद दिनों के बाद या after one hour half an hour inflammation हो जाएगा उस चोट पर, because of this arachidonic acid. ये इन्फ्लेमेशन को कॉज करता है। ठीक है, एक और एग्जांपल, किसी भी सब्सटेंस का मार पड़ गया आपके हाथ को, ठीक है, लोहे का मतलब आयरन का हो या किसी भी डोर का हो, आपको मार पड़ गया आपके हाथ को या पैर को, आफ्टर हाफ एन आवर आपका हाथ में क्या हो, स्वेलिंग आ जाएगा। That swelling because of this arachidonic acid.
बायोसिंथेसाइज, देखिए सेलुलर मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड्स ये करते क्या है, ये जो आपको दिख रहा है ना सेलुलर मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड्स, ये आराचिडोनिक एसिड को लिबरेट करते हैं। आराचिडोनिक एसिड क्या करते हैं, ये जो है ना गाइज पीजी मतलब Prostaglandin को सिक्रेट करते हैं, Prostaglandin को सिक्रेट करते हैं। अभी ये Prostaglandin को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, मतलब अगर पेन को रोकना है तो एन एस ए आई डीज़ का दिया, दिया जाता है, ये आपको याद रखना है, समझ रहे हो ना। Then ये पी जी एच टू जो है ना T X A two, P G I two, बाद में आपको पता चलेगा टी एक्स ए टू होते क्या है, ठीक है। मतलब ये P G H two inflammation को कॉज करेंगे, ट्यूमर को ग्रो करेंगे, ठीक है, लॉस ऑफ पार्चुरेशन, ये सभी जो है ना ये Prostaglandin करते हैं। pharmacological actions क्या है गाइज इनके, देखिए on the C V S that is cardiovascular system पर इनका क्या एक्शन है। Vasodilation and fall in blood pressure are caused by this P G two. Vasodilate होना मतलब वेजल्स का चौड़ा होना, डायलेशन होना और बीपी का फॉल होना। प्लेटलेट्स सेकेंड वन बात करें तो P G two is a potent inhibitor of platelet aggregation and cause vasodilation, समझ रहे ना आप। ये जो हमारा है ना सेरोटोनिन से डायरेक्ट अपोजिट है। सेरोटोनिन हमारा क्या करता है, वो प्लेटलेट्स को एग्रीगेट करता है, मगर ये पी जी टू ये क्या करते हैं, ये इनहिबिट करते हैं प्लेटलेट्स के एग्रीगेशन को और वैसोडाइलेशन करते हैं। Next is bronchial muscles. P G F two, P G D are the potent bronchoconstrictors, whereas P G two is a strong bronchodilator, समझिए आप। रिप्रोडक्टिव सिस्टम पर इनका काम क्या है, during the early stage of pregnancy uterus contraction is brought by P G E two and P G F two. Okay, uterus का कॉन्ट्रैक्शन होना ज़रूरी है, अगर यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट होगा तभी तो पार्चुरेशन होगा, तभी तो बेबी बाहर आएगा, न्यूबॉर्न बाहर आएगा, because that is with help of this Prostaglandin. Inflammation, inflammation के ऊपर क्या इनका फार्माकोलॉजिकल एक्शन है गाइस, पी जी एस मतलब Prostaglandin also involve in inflammation as most of the symptoms, redness को, पेन को, कलर चेंज को, स्वेलिंग को, ये सभी को कौन कॉज करता है, दिस, यही कॉज करते हैं, क्या उनका नाम Prostaglandin. Next therapeutic uses, induction of the labour and abortion के लिए, then peptic ulcers में ट्रीट करने के लिए दिया जाता है। Some type of P G two are use to treat asthma, Chand P G E two Prostaglandin E two asthma के अंदर भी दिए जाते हैं और सम प्लेटलेट्स एग्रीगेशन में भी इस्तेमाल होते हैं। Adverse effects, nausea, vomiting, diarrhoea, headache, dizziness, hypotension के it may also cause uterine rupture, fetal death भी हो सकता है। ओके, ये देखिए, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना सारा कुछ, Prostaglandin हो, हिस्टामाइन हो, सेरोटोनिन हो, या हमारा, हाँ, ये सभी नेचुरल रिलीज़ होते हैं बॉडी के अंदर, ठीक है। अगर ये बॉडी के अंदर नेचुरली रिलीज़ नहीं होंगे तब हम क्या करेंगे, इंट्रावेनस दिया जाएगा, समझ रहे हो आप, इंट्रावेनस दिया जाएगा।
Next prostaglandin antagonist glucocorticoids जो कि एक स्टेरॉयड है। The biosynthesis of prostaglandins are related compound, they are blocked by the glucocorticoids. Prostaglandin को ब्लॉक किया जाएगा इन स्टेरॉइड से। N S A I Ds, N S A I Ds जो कि non steroidal anti inflammatory drug है, वो क्या करेंगे, वो इनहिबिट करेंगे Prostaglandin को। नेक्स्ट है हमारा thromboxanes. Thromboxanes are the platelet aggregator and vasoconstrictor. ये क्या करेंगे, प्लेटलेट्स को जमाएंगे, मतलब ब्लड क्लॉट करेंगे। इनका सिंथेसाइज की बात करें तो सेम है arachidonic acid on the presence of cyclooxygenase, ये फॉर्म करेंगे Prostaglandin जी टी को, that upon prostaglandin H two, then thromboxane form होता है in the presence of T X, thromboxane A two synthesize. Okay, बस आपको ये सब याद रखना है। Mechanism of action, in order to produce action thromboxane binds to thromboxane receptors. Thromboxane क्या करते हैं, ये रिसेप्टर्स को बाइंड करते हैं और एक्शन दिखाते हैं। Therapeutic uses, they are potent vasoconstrictor and hypertensive agents. जाहिर सी बात है, अगर ब्लड कंस्ट्रक्ट हो जाएगा मतलब क्या होगा, ब्लड पर दबाव पड़ जाएगा तो प्रेशर बढ़ जाएगा। They perform platelet aggregation, they balance the homeostatic, body का होम्योस्टैटिक को बैलेंस करते हैं ये हमारे thromboxane. Adverse effects, increase in blood pressure. Antagonistic drug की बात करें तो एस्प्रिन, ओके, जो कि प्लेटलेट्स को एग्रीगेट करने में इनहिबिट करते हैं, क्लोपिडोग्रेल और डाईपाइरिडामोल, ये सभी जो है ना हमारे एंटागोनिस्टिक ड्रग है, किसके, थ्रोम्बोक्सेन के। Next leukotrienes. Leukotrienes are family of the eicosanoid inflammatory mediators, ठीक है। अगर इसके टाइप्स की बात करें तो leukotriene A, leukotriene B, C, D, E and F तक इनके टाइप्स है, पांच सब टाइप्स है। सिंथेसाइज की बात करें तो membrane phospholipid in the presence of the phospholipase A two arachidonic acid को प्रोड्यूस करता है, that produces L T A four, ये ल्यूकोट्राइन ए को कॉज करता है, that upon B, C, D and E. ये सभी जो ना एंजाइम के तहत प्रोसेस चलता है। अब देखिए ये arachidonic acid in the presence of five lipoxygenase, okay, ये in the presence of five lipoxygenase enzyme leukotriene A को फॉर्म करता है, समझ रहे हो ना। इसी तरह ये एंजाइम बेस्ड प्रोसेस है। नेक्स्ट अगर हम pharmacological actions की बात करें, leukotriene are used in asthma, मतलब obstruction of the airways, enhanced mucus production, bronchoconstriction. ये करते क्या है ल्यूकोट्राइन्स अस्थमा के अंदर, इन ये जो है ना ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, मतलब एयरवे जो आपका पाइप रहता है ना, एयरवे सांस लेने को, उसको कंस्ट्रक्ट करते हैं और ब्रोंकस को भी कंस्ट्रक्ट किया जाता है और म्यूकस जो है ना सीक्रेट होता है इनसे। They regulate the inflammatory activities, inflammation को भी, मतलब प्रो इन्फ्लेमेटरी, प्रो मतलब पहले इन्फ्लेमेशन होने वाला, सबसे पहले इन्फ्लेमेशन यही कॉज करते हैं, that is leukotrienes.
नेक्स्ट Angiotensin. देखिए Angiotensin एक पोटेंट वैसोप्रेसर है, वैसोप्रेसर सब्सटेंस, जो कि वैसोप्रेसर मतलब पोटेंट वैसो कंस्ट्रक्शन, जो कि कंस्ट्रक्ट करता है और ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है। Okay, then it is designated as Angiotensin 2 which is converted from the Angiotensin 1 from Angiotensin converting enzyme. देखिए गाइज, इसको हम Angiotensin 2 पर डेजिग्नेट करते हैं, मतलब कहते हैं, क्योंकि एक्चुअली Angiotensin 1 है, in the presence of Angiotensin converting enzyme ये जो है ना Angiotensin 2 में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि बीपी को इंक्रीज कर देता है। ओके, या कि कंस्ट्रक्शन बढ़ा देता है। It is formed in kidneys in juxtaglomerular apparatus. Then AT1 मतलब Angiotensin 1 और Angiotensin 2, ये दो है हमारे Angiotensin रिसेप्टर्स। इन्हीं रिसेप्टर्स पर जो है ना सारा कुछ चलता है। pharmacological actions, ये पोटेंट वैसो कंस्ट्रक्टर है और ये 40 times more potent than noradrenaline. Noradrenaline ये एक हमारा एड्रेनल मेडुला से रिलीज होने वाला, मतलब एड्रेनल ग्लैंड से रिलीज होने वाला एक हार्मोन है। हाँ, इस हार्मोन का मेन फंक्शन है वैसो कंस्ट्रक्ट करना। ओके, ये हार्मोन जो है ना, मतलब जो हम पढ़ रहे हैं ना अभी Angiotensin, ये 40 टाइम्स मोर स्ट्रॉन्गर है then noradrenaline. Direct vasopressor effect दिखाता है, construction of the pre capillaries arterioles, release of catecholamines को रिलीज करता है। कैटेकोलामाइंस एक स्टेरॉइड है, मतलब जो कि हेल्प करता है इमरजेंसी सिचुएशंस के अंदर, और ये स्टिमुलेट करता है ड्रिंकिंग में, increase vasopressin synthesizes. Vasopressin A C T H synthesize में भी हेल्प करता है। ए सी टी एच मतलब ये भी कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, इसे भी हेल्प करता है ये हमारा क्या बोलते हैं इसे Angiotensin. मेन इंपॉर्टेंट आपको समझ रहे होंगे, रेनिन पाथवे हमारा है, रेनिन पाथवे, Angiotensin पाथवे हम जिसे कहते हैं, उस पाथवे में मेन इंपॉर्टेंट रोल है इस Angiotensin का। Next bradykinin. Bradykinin exist in its inactive form in the plasma. It is made up of a bradykinogen, मतलब प्लाज्मा एंजाइम किल्लिक्राइन। सिंथेसाइज की बात करें तो काइनिन जो है ना ये पोटेंट वैसोडाइलेटर पॉलीपेप्टाइड जो कि काइनोजन से सिक्रेट होते हैं, मतलब सिंथेसाइज होते हैं। किलिक्राइन्स आर ग्लाइकोप्रोटीन्स जो प्रेजेंट रहते हैं प्लाज्मा के अंदर, किडनीज के अंदर, स्वेट ग्लैंड्स के अंदर। रिसेप्टार्स हम B one, B two, B three को देख सकते हैं। नेक्स्ट pharmacological actions, ये क्या करते हैं गाइज, ये वैसोडाइलेटर करते हैं और जो है ना गैस्ट्रो इंटेस्टिनल स्मूथ मसल मतलब स्टिमुलेट करते हैं, और जो है ना इंपॉर्टेंट है इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस के अंदर। therapeutic uses की बात करें तो guys the activation of the kinin system bradykinin is particularly important in blood pressure regulation और इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन। Though bradykinin ability to evaluate vascular permeability and to cause the vasodilation in some arteries and veins. Vasodilation में भी इनका इस्तेमाल होता है और इन्फ्लेमेशन भी जो है ना, इन्फ्लेमेशन में भी इन्हें दिया जाता है।
समझ रहे हो आप। देन लास्ट हमारा ये है substance P. Substance P is a peptide which belongs to the tachykinin. ये हमारा न्यूरोट्रांसमीटर, मतलब it act as a neurotransmitter in the control nervous system. Pharmacological actions की बात करें तो पेन में, मतलब पेन को इंड्यूस करता है, वैसोडाइलेशन कॉज करता है और स्मूथ मसल्स को कंस्ट्रक्ट करता है, ये आपको समझना है। देन डायूरेसिस और नेट्रीयूरेसिस को कॉज करता है। डायूरेसिस मतलब क्या? डायूरेसिस मतलब यूरिन को बाहर निकालना बॉडी से, ओके, यूरिन को मतलब पानी, वाटर मॉलिक्यूल्स को, सोडियम को, क्लोराइड को, पोटेशियम को बाहर निकालना बॉडी से, इसको हम डायूरेसिस कहते हैं। इसमें भी Substance P का यूज़ होता है। थेरापेटिक, ये न्यूरोजेनिक इन्फ्लेमेशन कॉज करता है और स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन कॉज करता है, म्यूकस प्रोड्यूस करता है, ठीक है, ये आपको समझना है। देन, अ, अगर हम एंटागोनिस्ट की बात करें तो गाइज arepitant is N K one receptor, ये जो आपको दिख रहा है ना एरिपिटेंट, ये एरिपिटेंट जो है ना एन के वन रिसेप्टर है, मतलब N K one receptor antagonist. N K one ये क्या है गाइज, ये एन के वन जो है ना ये नोजिया को कॉज करता है। अगर आपको वॉमिटिंग हो रहा है तो एन के वन जो है ना ये नोजिया कॉज करने वाले जो एन के वन है ना वो नोजिया को प्रोड्यूस करता है, मतलब वॉमिटिंग सेंसेशन, नोजिया, इसको अंटागोनिस्ट किया जाता है Substance P से, ओके, क्योंकि इनका पेनिट्रेशन गुड रहता है और ओरली, मतलब ये ओरली एडमिनिस्टर कर सकते हैं। They show good anti emetic activity, anti emetic मतलब उल्टी होने से बचाना, समझ रहे हो ना, यस, ये इनका एक अंटागोनिस्टिक ड्रग्स है। तो गाइज ये सारा कुछ हो गया हमारा Substance P के बारे में, leukotrienes के बारे में, Bradykinin के बारे में, thromboxanes के बारे में, Prostaglandin के बारे में, Bradykinin के बारे में, सब कुछ हमने स्टडी कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, that is N S A I D, that is non steroidal anti inflammatory drugs के बारे में, ठीक है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, डिस्क्रिप्शन में हमारे एक और चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब करके जाइए। Thank you guys.